Welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ भवरा रेसिपी, जिसे बचका या हरे मटर का चीला भी कहते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। भवरा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप चावल और एक कप चने की दाल का यूज़ किया है, जिसे मैंने पाँच घंटे के लिए भिगो दिया था और उसके बाद इसे मिक्सी में अच्छे से पीस लिया था। वन कप हरा मटर, टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन कप धनिया पत्ती, चार से पाँच हरी मिर्च, वन कप सोआ, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। सबसे पहले चावल और दाल के मिक्सचर में हरे मटर को ऐड करेंगे। उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट, मिर्च, सोआ और धनिया की पत्ती को भी ऐड कर देंगे। उसके बाद हम अपने सारे मसालों को भी ऐड कर देंगे। सारे मसालों को ऐड करने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। यहाँ पर मेरा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें बैटर को डालेंगे और इसे अच्छी तरह से फैला देंगे ताकि ये ज़्यादा ना पतली हो ना मोटी हो। इस तरह से अच्छे से चारों तरफ़ से फैला देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक फ्राई करेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, अब हम इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ़ से भी इसे दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे। ये देखिए, हरे मटर का क्रिस्पी चीला तैयार है और देखने में काफ़ी डिलीशियस भी लग रहा है। तो आप भी इस हेल्दी ब्रेकफास्ट को ज़रूर ट्राई करें और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।